नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के अपने YouTube channel RK Verma electrical पर। तो आज हम डिस्कस करेंगे जितने भी आपके टेक्निकल एग्जाम हैं उन सभी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। इससे पहले भी हम कई वीडियो अपलोड कर चुके हैं, आप प्ले लिस्ट में जाकर वहां से चेक कर सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या इक्यावन से, सिंक्रोनस मोटर पावर फैक्टर पर कार्य कर सकती है, यानी कौन-कौन से पावर फैक्टर पर सिंक्रोनस मोटर कार्य कर सकती है। तो आपका लीडिंग, लैगिंग और यूनिटी तीनों ही पावर फैक्टर पर आपका सिंक्रोनस मोटर अच्छे से कार्य कर सकती है। तो राइट आंसर आपका डी रहेगा। आगे चलते हैं। किसी सिंक्रोनस मोटर में हंटिंग तब होती है जब, यानी सिंक्रोनस मोटर में हंटिंग कब होती है, तो आपका लोड में अचानक परिवर्तन होने से इसमें हंटिंग दोष पैदा हो जाता है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। आगे चलते हैं। किसी सिंक्रोनस मोटर में हंटिंग को किसके द्वारा कम किया जा सकता है, यानी हंटिंग किस प्रकार कम की जा सकती है, तो आपका फ्लाई व्हील का उपयोग करके भी हंटिंग कम की जा सकती है और आपका डैम्पर वाइंडिंग का उपयोग भी कम करके कम की जा सकती है और आपका सिंक्रोनाइजिंग पावर के लिए मोटर को डिजाइन करके भी आपका हंटिंग की कम की जा सकती है। राइट आंसर आपका ई रहेगा। रोटर स्लॉट की स्क्वीइंग यह आपका इंडक्शन मोटर में आपका यूज़ किया जाता है, ना कि आपका सिंक्रोनस मोटर में। इसके द्वारा हम रोटर की पकड़ जो होती है उसको कम किया जा सकता है स्क्वीइंग के लिए करके। आगे चलते हैं। सिंक्रोनस मोटर का प्रसार हमेशा कारक होता है, तो आपका इसका जो पावर फैक्टर होता है हमेशा यूनिटी से कम होता है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। आगे चलते हैं। निम्न में से एक रोटर होता है जिसे शून्य मैग्नेटिक परमेबिलिटी के साथ गैर चुंबकीय पदार्थ के छल्ले द्वारा समर्पित समर्पित मिलता है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा, परिधात्मक क्षेत्र हिस्टेरेसिस मोटर। आगे चलते हैं। रेफरी घरेलू रेफ्रिजरेटर में प्रयोग होने वाला मोटर कौन सा है? तो आपका सिंगल फेज इंडक्शन मोटर होता है, इसका उपयोग घरेलू फ्रिज के अंतर्गत किया जाता है। आगे चलते हैं। निम्न में से किस सिंगल फेज मोटर में उच्चतम चालक टॉर्क होता है? तो राइट आंसर आपका कैपेसिटर रन मोटर इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि इसका टॉर्क अधिक होता है। आगे चलते हैं। सिंगल तीन सिंगल फेज स्टेटर वाइंडिंग एक दूसरे से कितने अंश के कोण पर रखी जाती हैं? तो आपका 120 अंश के कोण पर रखी जाती होंगी। आपने देखा होगा इस प्रकार का आपका कोण डिजाइन किया जाता है, तीनों वाइंडिंग के अंतर्गत 120 अंश का कोण होता है। आगे चलते हैं।
एक लैप वाउंड डीसी मशीन में कंडक्टरों की संख्या सौ है और समांतर पथों की संख्या दस है, तो आपका पिच औसत औसत पिच का मान कितना होगा? तो औसत पिच का मान हंड्रेड बटे टेन, ये तो राइट आंसर आपका जेड अपॉन पी या ए रहता है, तो राइट आंसर आपका देर दस रहेगा। आगे चलते हैं, निम्न में से क्या स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर में मौजूद नहीं होता है? तो आपका स्लिप रिंग और brush squirrel cage induction motor के पार्ट नहीं है, जबकि ये आपके स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के पार्ट होते हैं। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा, ए और बी दोनों। आगे चलते हैं, एक double squirrel cage induction motor में आपका दो रोटर में समांतर वाइंडिंग होती है, तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। आगे चलते हैं, इनमें से कौन से कैपेसिटर में अपेक्षाक्रम कम सेल लाइफ होती है? तो आपका इलेक्ट्रोलाइट प्रकार के कैपेसिटर जो होता है वह उसकी लाइफ बहुत कम होती है, तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। आगे चलते हैं, इनमें से कौन सा सर्किट ब्रेकर में सबसे कम वोल्टेज रेंज का होता है? तो आपका tank type, tank type all circuit break, sorry air circuit breaker का आपका वोल्टेज रेटिंग बहुत कम होता है, तो राइट आंसर आपका ए सही रहेगा। आगे चलते हैं, कॉगिंग शब्द इनमें से संबंधित है, तो कॉगिंग शब्द आपका इंडक्शन मोटर से संबंधित है और इसको कम किया जाता है रोटर की जो आपकी छड़ होती है उसको स्क्यूइंग यानी तिरछा करके कम किया जा सकता है। आगे चलते हैं, नीचे दिए गए चित्र में चित्र के जरिए कौन सी वाइंडिंग को दिखा गया, दिखाया गया है? तो आपका इसके अंतर्गत आपकी स्किन वाइंडिंग को दिखाया गया है, तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। आगे चलते हैं, एक एसी स्टेटर वाइंडिंग पर निरंतर परीक्षण करते समय वाइंडिंग में शॉर्ट सर्किट होने की स्थिति में सीरीज में जोड़ा गया है टेस्ट लैंप होगा, तो सीरीज में आपका टेस्ट लैंप पूर्ण रोशनी प्रदान करेगा शॉर्ट सर्किट होने की दशा में। आगे चलते हैं, अगर किसी इंडक्शन मोटर में किन्हीं दो फेजों को आपस में बदल दिया जाए तो मोटर की आपकी दिशा विपरीत हो जाएगी, तो राइट आंसर आपका बी रहेगा, क्योंकि आर वाई बी होता है। यदि इन दोनों में से किसी एक को हम बदल दें, किसी दो को बदल दें, या तो बी और वाई को बदल दें या इस आर और वाई को बदल दें, यानी या बी या आपको आर को बदल दें, तो दोनों में से किसी एक को बदल दें तो मोटर के घूमने की दिशा आपकी परिवर्तित हो जाएगी। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। आगे चलते हैं, किसी सर्किट में प्रत्यक्ष पावर से वास्तविक पावर का अनुपात आपका क्या कहलाता है? तो आपका पावर फैक्टर कहलाता है। वास्तविक शक्ति बटे आभासी शक्ति का अनुपात आपका पावर फैक्टर कहलाता है, क्योंकि P बराबर आपका वी आई कॉस फाई होता है और cos phi is equal to हो गया आपका पी अपॉन वी आई. तो इस प्रकार वास्तविक शक्ति बटे आवास शक्ति का अनुपात आपका पावर फैक्टर होता है। इंडक्शन मोटर का संपूर्ण वृत्त चित्र किससे डाटा से प्राप्त किया जा सकता है? तो आपका no load test, block rotor test और रोटर रेजिस्टेंस टेस्ट तीनों के द्वारा ही आपका वृत्त चित्र ज्ञात किया जाता है। राइट आंसर आपका ई रहेगा। आगे चलते हैं। इंडक्शन मोटर पर ब्लॉक रोटर टेस्ट के इस्तेमाल से किया जा क्या प्राप्त मतलब क्या पता लगाने के लिए किया जाता है ब्लॉक रोटर टेस्ट? तो आपका रिसाव impedance, short circuit power, starting torque, rotate voltage, short circuit, ये सभी ज्ञात किए जा सकते हैं। तो राइट आंसर आपका ई रहेगा। आगे चलते हैं। इंडक्शन मोटर पर रोटर टेस्ट ट्रांसफार्मर के टेस्ट के समान है, तो आपका सेकेंडरी शॉर्ट सर्किट यानी सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। आगे चलते हैं। ट्रांसफार्मर में होने वाला इनमें से कौन सा नुकसान इंडक्शन मोटर के ब्लॉक रोटर टेस्ट से बहुत अधिक होता है? तो आपका कॉपर लॉस इसका राइट आंसर रहेगा। किसी इंडक्शन मोटर का टॉर्क निर्भर करता है तो आपका रोटर द्वारा उत्पन्न फ्लक्स पर निर्भर करता है, प्रति फेज रोटर करंट पर निर्भर करता है, रोटर पावर फैक्टर पर निर्भर करता है, इम्पीडेंस ऑफ रोटर साइड पर निर्भर करता है। तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर रहेगा। आगे चलते हैं। एक स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के स्टार्टिंग टॉर्क को बढ़ाया जा सकता है, यानी स्टार्टिंग टॉर्क किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? तो आपका रोटर में बाहरी रोटर में बाहरी प्रतिरोध स्थापित करके आपका इसका स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ाया जा सकता है स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में। आगे चलते हैं। एक शॉर्ट सर्किट गियर का इस्तेमाल करने का क्या उद्देश्य है? तो आपका स्लिप रिंग में रोटर को शॉर्ट सर्किट करना इसका उद्देश्य होता है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। आगे चलते हैं। जब एक एसी विद्युत धारा का प्रतिक्रियाशील लोड पर लागू की जाती है तो वोल्टेज क्या होती है? तो वोल्टेज आपकी विद्युत धारा से 90 डिग्री बाहर की ओर होती है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। वायु की परावैद्युत शक्ति क्या होती है? तो वायु की परावैद्युत शक्ति आपकी तीन किलो वोल्ट प्रति एम एम इसका राइट आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से किस पदार्थ की सकारात्मक संवेदनशीलता बहुत उच्च होती है? तो आपका लोह चुंबकीय पदार्थ की आपकी संवेदनशीलता बहुत उच्च होती है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा घटक विद्युत आवेश के रूप में ऊर्जा संग्रह संग्रहित करता है? तो आपका कैपेसिटर यानी संधारित्र ऊर्जा संग्रह करता है। आगे चलते हैं। संधारित्र लेटर कोड चार सौ तिहत्तर जे में जे क्या इंगित करता है? तो जे आपका सहनशीलता को इंगित करता है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा।
प्रतिक्रिया को प्रतिक्रिया को मापा जाता है, मतलब प्रतिक्रिया को आपको ओम में मापा जाता है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। यदि किसी संधारित्र पर 10 वोल्ट पर 0.12 सी यानी स्टोर करता है तो इसकी क्षमता क्या होगी? तो क्षमता आपकी सी बराबर क्यू इंटू we से आप ज्ञात कर सकते हैं। तो क्षमता आपकी जीरो दशमलव जीरो वन टू फैराड इसकी क्षमता होगी। आगे चलते हैं। तीन, यदि तीन दस माइक्रोफैराड के संधारित्र को पार्श्व यानी समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो कुल धारिता आपकी तीस माइक्रोफैराड होगी समांतर में, और उसके श्रेणी में दस बटे तीन इसका राइट आंसर होता। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संधारित्र सामान्य रूप से प्रयोग किया जाता है जहां डीसी या पल्सेटिंग डीसी उपलब्ध होती है? तो आपका इलेक्ट्रोलाइटिक संधारित्र यानी विद्युत अपघट्य संधारित्र का उपयोग किया जाता है जहां पर आपका डीसी उपयोग में लाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा संधारित्र नीचे दिए गए चित्र को इंगित करता है? तो आपका परिवर्तित ट्यूनिंग वायु संधारित्र इसका राइट आंसर रहेगा। आगे चलते हैं। पूरी तरह से आवेशित संधारित्र में विद्युत धारा के प्रवाह को क्या कहा जाता है? तो विद्युत धारा का प्रवाह रुक जाता है, यानी जब पूर्ण चार्ज हो जाता है आपका संधारित्र और विद्युत धारा का प्रवाह रुक जाता है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। आगे चलते हैं। यदि एक दो फैराड संधारित्र के पास एक कूलम आवेश है तो इसके टर्मिनल पर वोल्टता क्या होगी? तो क्यू बराबर सी बी से आप ज्ञात कर सकते हैं। तो राइट आंसर आपका पॉइंट फाइव वोल्टेज होगी। आगे चलते हैं। एक विद्युत डाइपोल को एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो डाइपोल पर कुल विद्युत बल क्या होगा? तो आपका हमेशा उसके समांतर में रखे जाने पर शून्य होगा। तो राइट आंसर आपका शून्य होता है। एक सर्किट ब्रेकर का मूल कार्य क्या होता है? तो इसका मूल कार्य आसपास की वायु को आयनीकृत करना इसका मूल कार्य होता है। आगे चलते हैं। प्रेरण नियामक किस प्रकार से, किस प्रकार एक विशेष प्रकार है, यानी इंडक्शन रेगुलेटर का एक विशेष प्रकार है। तो आपका एक ट्रांसफार्मर भी होता है इंडक्शन रेगुलेटर। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। ट्रांसफार्मर पर ओपन सर्किट टेस्ट क्या निर्धारण करने के लिए आयोजित किया जाता है? तो आपका कोर हानि ज्ञात करने के लिए किया जाता है। और इसके विपरीत शॉर्ट सर्किट की बात करें तो आपका कॉपर लॉस ज्ञात करने के लिए किया जाता है। आगे चलते हैं। ट्रांसफार्मर स्थापना में निम्नलिखित में से क्या उपस्थित नहीं होता है? तो ट्रांसफार्मर में आपका एक्साइटर का उपयोग नहीं होता। तो राइट आंसर आपका डी रहेगा।
एक ट्रांसफार्मर में तापमान मान निर्धारित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से परीक्षण उपयोग किए जाते हैं? तो आपका संपूर्ण टेस्ट जो होता है आपका तापमान निर्धारण करने के लिए किया जाता है, तो राइट आंसर आपका डी रहेगा। एक बिजली ट्रांसफार्मर तांबे की क्षति के लिए लोहे क्षति का अनुपात क्या होता है? तो लोहे क्षति का अनुपात एक अनुपात एक होता है, तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। ट्रांसफार्मर पर नियत नियमित परीक्षण के तहत निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण नहीं आता है? तो आपका तापमान में वृद्धि आपका ये परीक्षण नहीं आता है नियमित परीक्षण के, यानी रूटीन टेस्ट के अंतर्गत ये नहीं आता है। एक तीन चरण ट्रांसफार्मर के स्टार कनेक्शन के मामले में चरण करंट मूल्य के बराबर होगा, तो आपका लाइन करंट के बराबर होगा, क्योंकि स्टार में करंट का मान बराबर होता है, वोल्टेज का मान अंडर रूट तीन गुना होता है। आगे चलते हैं, एक ट्रांसफार्मर में चुंबकीय प्रवाह का मार्ग होना चाहिए, तो आपका निम्न रिलक्टेंस यानी अनिच्छा इसका राइट आंसर होगा। आगे चलते हैं, ट्रांसफार्मर एक ट्रांसफार्मर के इस्तेमाल लेमिनेशन की मोटाई आमतौर पर होनी चाहिए, तो आपकी पॉइंट तीन एम एम से पॉइंट पाँच एम एम इसका राइट आंसर रहेगा। एक ट्रांसफार्मर में नियत दक्षता निर्भर करती है, तो आपकी भार और लोड के पावर फैक्टर पर की दक्षता निर्भर करती है, तो राइट आंसर आपका डी रहेगा। आगे चलते हैं, ट्रांसफार्मर में शोर स्तर को कहा जाता है, तो शोर को आपको न्यू नमूना परीक्षण के अंतर्गत आता है, तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। इस प्रकार ये थे कुछ पचास प्रश्न जो इस वीडियो में डिस्कस किए गए हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और मिलते हैं तब तक अगले पेपर को लेकर उपस्थित होंगे। तब तक नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।